Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. तो गाइस मेरा नाम है Kirat Chauhan. यहाँ हम कर रहे हैं दृष्टि घटना चक्र 2020 जो कि करंट अफेयर्स की बुक है, जो 1 जून 2021 से हम 10 मई 2022 तक के करंट अफेयर्स करेंगे। आज हम करेंगे पा, पार्ट सेवन, जिसमें कि आज ये अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य जो है हमारा ख़त्म हो जाएगा। चलिए गाइस देखते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं राष्ट्रीय परिदृश्य हम कर चुके हैं आपका। इसमें इसके आगे भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं गाइस, और वैदिक परिदृश्य भी कर चुके हैं हम, और अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य जो है हमारा चल रहा है। सी तक, पॉइंट सी तक हम कर चुके हैं। अभी हम डी और ई करेंगे और ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम आर्थिक परिदृश्य है, वैज्ञानिक परिदृश्य, उत्तर प्रदेश विशेष है, then संक्षिप्त और खेल परिदृश्य। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम आगे का। तो गाइस यहाँ से जो है आज हम इस वीडियो में करेंगे अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन की बात करेंगे। तो यहाँ लिखा है फिली, तो गाइस देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, ये फिलिपास नहीं है, ये फिलीपींस है, ठीक है। तो फिलीपींस राष्ट्रपति चुनाव 2022 की बात करेंगे तो फिलीपींस में मई 2022 को 9 मई 2022 को हुए सत्रहवें राष्ट्रपति चुनाव में पीएफपी पार्टी के उम्मीदवार, क्या नाम है इनका, Ferdinand Marcos junior Bongbong Marcos ने कुल वैध मतों का जो है 58.8 प्रतिशत प्राप्त कर क्या है जीत हासिल करी। हालांकि आधिकारिक मतगणना जारी रहेगी और कांग्रेस द्वारा 30 दिनों के बाद परिणामों की घोषणा की जाएगी। तो उन्होंने अपनी निकटतम प्रतिद्वंदी कौन है, लेनी रोब्रेडो को पीछे छोड़ दिया है। अब दूसरा हम बात करेंगे फ्रांस में राष्ट्रपति चुनाव 2022 की। तो यहाँ पे लिखा है दस दस से चौदह अप्रैल, ठीक है, या 10 और 14 अप्रैल 2022 को आयोजित हुए चुनाव में मैनुअल मैक्रो ने दो चरणों में पड़े कुल वैध वोटों का 58.55 प्रतिशत पार कर प्राप्त कर लिया और जीत हासिल कर ली। तो उनकी मुख्य प्रतिद्वंदी, उनका नाम था मैरीन ले पेन। तो उनकी उन्हें कितने वोट मिले, कितने प्रतिशत मत मिले हैं, 41.45 प्रतिशत मत मिले। और ये कौन से स्थान पे है, दूसरे स्थान पे है। तो जो आपके हैं मैक्रो, तो इन्होंने 2002 में क्या है, जैक शिराक के बाद पुनर्निर्वाचित होने वाले पहले क्या हो गए, ये फ्रांसीसी राष्ट्रपति हो गए। मतलब कि एक अपना वो कार्यकाल पूरा करने के बाद ये दूसरी बार जो है दोबारा से बने हैं, ठीक है। तो इसमें लिखा है पाकिस्तान में सत्ता परिवर्तन हो गई है। चलिए इसकी बात करें तो तहरीक ए इंसाफ यानी कि पीटीआई पार्टी के प्रमुख इमरान खान ने 10 अप्रैल 2022 को संसद में अविश्वास प्रस्ताव पास होने के बाद क्या है, प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। तो संसद में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से सत्ता से बाहर होने वाले इमरान पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री हुए। मतलब कि गाइस जैसे कि ना अविश्वास प्रस्ताव से जो है हम प्रधानमंत्री को बाहर कर सकते हैं अपने पद से, तो ये फर्स्ट टाइम हुआ था पाकिस्तान में। अब लिखा है गठबंधन के समर्थन से जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अध्यक्ष शहबाज शरीफ पाकिस्तान के कौन से तेईसवें प्रधानमंत्री बने? कौन से तेईसवें बने? क्या नाम है उनका? शहबाज शरीफ, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ लिखा है कोस्टारिका राष्ट्रपति चुनाव 2022 की बात करें तो गाइस यहाँ पे कब हुए? 6 फरवरी और 3 अप्रैल 2022 को। दो दरों में या दो चरणों में क्या हुआ आयोजित राष्ट्रपति चुनाव में रोड्रिगो चाव्स, ठीक है, इन्होंने जीत हासिल करी है। प्रथम दौर में किसी उम्मीदवार द्वारा न्यूनतम 40 प्रतिशत मत प्राप्त नहीं करने के कारण दूसरे दौर में शीर्ष दो उम्मीदवारों पूर्व राष्ट्रपति जोस मारिया फिगुरेस तथा रोड्रिगो चावस के बीच क्या है रन ऑफ रन ऑफ चुनाव हुआ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा है तुर्कमेनिस्तान राष्ट्रपति चुनाव 2022, तो यहाँ लिखा है कि 12 मार्च 2022 को हुए छठे राष्ट्रपति चुनाव में सरदार बर्दी मुहामेदोव कौन सी लोकतांत्रिक पार्टी ने 72.97 प्रतिशत मतों के साथ क्या करी, जीत हासिल कर ली। तो तुर्कमेनिस्तान के जो राष्ट्रपति है सात साल के कार्यकाल के लिए क्या है ई राउंड सिस्टम का उपयोग करके चुनाव चुना जाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट लिखा है हंगरी में राष्ट्रपति चुनाव 2022, तो 10 मार्च 2022 को हंगरी में राष्ट्रपति मतलब कब हुआ चुनाव, राष्ट्रपति चुनाव 10 मार्च 2022 को हुआ। इन चुनावों में कैटलिन नोवाक देश की जो है नई राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुई। तो 10 मई 2022 को पद ग्रहण करने के उपरांत वे देश की प्रथम महिला, तो इम्पोर्टेंट हो गया, प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है, ठीक है, हंगरी में। तो सन 2020-21 के दौरान हंगरी के परिवार हंगरी की परिवार मामले की मंत्री थी ये, ठीक है, 2020-21 में। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया राष्ट्रपति चुनाव 2022, तो 9 मार्च 2022 को हुए राष्ट्रपति चुनाव में यून सुक योल ने 48.56 प्रतिशत मतों के साथ जीत हासिल करी। ध्यान है कि दक्षिण कोरियाई संविधान के प्रावधानों अनुसार प्रावधानों अनुसार राष्ट्रपति केवल एक बार ही यानी कि पाँच साल के कार्यकाल पर पद धा, धारित कर सकता है एक बार। तो 10 मई 2022 को यून यून सुक योल ने राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया। तो गाइस यहाँ पे देखिए लिखा है स्वीडन की पहली आ, महिला प्रधानमंत्री, तो 29 नवंबर 2021 को मैगडेलेना एंडरसन को स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया। दायित्व है कि पूर्व प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन ने नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया। फिर लिखा है होंडुरास की पहली महिला प्रधानमंत्री कब, 28 नवंबर 2021 की बात है। कौन है आपकी? शियोमारा कास्त्रो। कौन सी पार्टी है? लिबरे पार्टी। तो ये पहली प्रधान सॉरी राष्ट्रपति बनी है देश की। तो 27 जनवरी 2022 को इन्होंने क्या है अपना पदभार ग्रहण किया और कुल मतों का इन्हें 51.12 प्रतिशत हासिल हुआ है। फिर लिखा है जापान आम चुनाव की बात करते हैं 2021 की बात है कैसी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, आम चुनाव में आ, कब हुआ, तेरह अक्टूबर 2021 की बात है। तो जो प्रधानमंत्री हैं उन आ, लिखा है कि आम चुनाव में निवर्तमान प्रधानमंत्री क्या नाम है, फूमियो किशिदा ने के नेतृत्व में लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी ने 465 सीटों में से कितनी 259 सीटें प्राप्त की। तो जो ये पार्टी है एक बार फिर से अपनी बड़ी मतलब सबसे बड़ी पार्टी बन गई। तो चुनाव में प्राप्त बहुमत के परिणाम स्वरूप फूमियो किशिदा प्रधानमंत्री पद पर बने रहे, ठीक है, पहले भी थे बाद में बन गए। फिर इसमें लिखा है बारबाडोस में पहले राष्ट्रपति चुनाव कब हुआ है, बीस अक्टूबर 2021 को हुआ है, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि राष्ट्रपति चुनाव में स्वतंत्र उम्मीदवार सैंड्रो मेसन को देश का पहला राष्ट्रपति चुना गया, ठीक है। तो क्या है, देश का पहला राष्ट्रपति, इंपॉर्टेंट। तो साथ ही उन्होंने बारबाडोस की पहली महिला राष्ट्रपति बनने का भी जो है गौरव हासिल किया। फिर महिलाएँ इसलिए भी, ठीक है, दो दो पॉइंट आ गए। तो सबसे पहले तो पहला राष्ट्रपति और वो एक महिला है, तो इस वजह से भी। तो उन्होंने महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की जगह क्या है, द्वीपीय देश बारबाडोस के प्रमुख के रूप में 30 नवंबर 2021 को शपथ ली। कनाडा संघीय चुनाव की बात करते हैं तो 20 सितंबर 2021 को आयोजित हुए चुनाव में जस्टिन ट्रूडो, कौन सी पार्टी, लिबरल पार्टी ने कितनी सीट, तीन सौ थ्री थर्टी एट सीट में से 160 सीट पर जीत हासिल कर ली। तो जो इतनी सीटें हैं, इतने सीटों वाले हाउस ऑफ कॉमन्स में लिबरल पार्टी बहुमत यानी कि 170 सीट हासिल ना कर सकी, ठीक है। तो इसने कहा कि 49 वर्षीय जस्टिन ट्रूडो लगातार तीसरी बार चुनाव जीतने वाले कनाडा के आठवें नेता तथा दूसरे सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने, ठीक है। तो इस चुनाव में कुल कितने 17 सीटें जो है भारतवंशियों ने जीती। चलिए अब आ जाते हैं मोरक्को में। तो मोरक्को में संसदीय चुनाव हुए कब, 9 सितंबर 2021 को। तो इसके परिणाम में क्या है, अजीज अखनौच की पार्टी कौन सी, National Rally of Independence R N I party ने जो है 395 सीट्स में से 102 सीट्स सीट्स जो है हासिल करी है। तो 10 सितंबर 2001 को मोरक्को के शाह मोहम्मद फोर ने अजीज अखनौच को देश का नया प्रधानमंत्री घोषित किया, ठीक है। और सात अक्टूबर दो हज़ार सात अक्टूबर को क्या हुआ, ये जो है अजीज अखनौच ने मोरक्को के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। फिर आ जाते हैं अफगानिस्तान में। तो यहाँ पे क्या है, अफगानिस्तान में तालिबान का धार्मिक कट्टरपंथी शासन, ओके, तो ये भी लिखना बहुत जरूरी है। अब लिखा पंद्रह अगस्त 2021 को अफगानिस्तान में तालिबान ने तख्ता पलट करते हुए वहाँ की लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई जो सरकार है उसको हटाकर स्वयं सत्ता प्राप्त कर ली। चलिए, तो अफगानिस्तान के तत्कालीन जो राष्ट्रपति अशरफ गनी स्वयं अपना बचाव करते हुए देश ही छोड़कर भाग गए। ठीक है, तो इस तख्ता पट पलट का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था कि अमेरिकी सेनाओं का क्या है अफगानिस्तान से वापसी, मतलब जो सेनाएं अमेरिका की वहाँ थी वो वहाँ से वापस हो ली। फिर लिखा है कि अफगानिस्तान की तत्कालीन जो सरकार है उसके प्रमुख जो हैं आपके मोहम्मद हसन आखुंद, ये चुने गए। ठीक है, उल्लेखनीय है कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने अफगानिस्तान से अमेरिकी सेनाओं की वापसी की प्रक्रिया शुरू की थी, जो अगस्त 2021 में मेजर जनरल क्रिस डॉनह्यू के जाने के साथ पूरी हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें लिखा है इसके पहले तालिबान ने अफगानिस्तान में वर्ष 1996 से लेकर 2001 तक शासन किया था, पर उस दौरान अमेरिकी और नाटो सैनिकों ने अफगानिस्तान की सरजमी मुस्तैद नहीं थी। ठीक है, अफगानिस्तान की सर, सरजमी मुस्तैद नहीं थी। ठीक है, अब लिखा उल्लेखनीय है कि अगस्त 2021 में भारत के पास एक माह के लिए क्या है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता थी। तो इस अध्यक्षता के दौरान क्या है भारत ने अमेरिका और ब्रिटेन को साथ लेकर क्या है सुरक्षा परिषद के कुल तेरह देशों यानी कि रूस और चीन इसमें नहीं शामिल थे, तो तेरह देशों के साथ एक प्रस्ताव प्रस्ताव two five nine three two zero two one पारित कर कर लिया था, जिसे तालिबान को आतंक समर्थक संगठनों की सूची से मुक्त करा दिया गया था, कर दिया गया था। ठीक है, ये मतलब फिर लिखा है आपका जाम्बिया में राष्ट्रपति चुनाव 2021 कब हुआ है? 12 अगस्त 2021 को, ठीक है, संपन्न हुआ। और चुनाव में United Party of National Development के हांकेडे हिचिलेमा 59.02 प्रतिशत मत के साथ जो है राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। तो उन्होंने निर्वर्तमान राष्ट्रपति एडगर लुंगू को पराजित किया और इन्हीं इनको कितने परसेंट वोट मिले हैं? Thirty eight point seven one percent vote मिले। कौन सी पार्टी से? पेट्रियोटिक फ्रंट पार्टी से थे वो। अब बात करते हैं ईरान के राष्ट्रपति चुनाव की। तीन अगस्त 2021 को अमातुल्ला सैद इब्राहिम सईसी सॉरी रईसी ने आधिकारिक तौर पर आठवें राष्ट्रपति के रूप में हसन रूहानी का स्थान लिया। तो 18 जून 2021 में संपन्न हुए ईरानी राष्ट्रपति चुनाव में इब्राहिम रईसी ने 72 प्रतिशत से अधिक मत प्राप्त करके जो है सी जीत हासिल करी। तो इब्राहिम रईसी मार्च 2019 से 1 जुलाई 2021 तक ईरान के मुख्य न्यायाधीश थे। अब लिखा है इथियोपिया 2021 आम चुनाव। तो यहाँ पे है कि ए इक्कीस जून 2021 और 30 सितंबर 2021 को हुए चुनावों में अबी अहमद कौन सी पार्टी से? प्रॉस्पेरिटी पार्टी, तो ये इथियोपिया के फिर से जो है प्रधानमंत्री चुने गए। चलिए आते हैं आगे, यहाँ लिखा है अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं, चलिए पढ़ते हैं। तो चक्रवात क्या नाम है? असानी। तो 8 मई 2022 को बंगाल की खाड़ी में चक्रवात कौन सा? असानी निर्मित हुआ। तो 11 मई 2022 को तो इसने आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम एंड नरसापुरम के मध्य क्या है? लैंडफॉल, लैंडफॉल किया, ठीक है। फिर इसने कहा आसानी नाम जो है श्रीलंका द्वारा सुझाया गया यानी कि दिया गया है। तो इससे पूर्व दिसंबर 2021 में जवाद नामक चक्रवात ने भारत में लैंडफॉल किया था, ठीक है। तो जवाद नाम कहाँ से आया था? सऊदी अरब ने सुझाया था या दिया था। फिर हम बात करेंगे ताल ज्वालामुखी, कहाँ पे? फिलीपींस। तो 26 मार्च 2022 में फिलीपींस स्थित ताल ज्वालामुखी में क्या हुआ? विस्फोट हुआ। फिर इसमें लिखा है ये ज्वालामुखी फिलीपींस की राजधानी मनीला से कितने 50 किलोमीटर दक्षिण में कहाँ? लूजोन द्वीप पर स्थित है। ओके, आगे बढ़ते हैं। चक्रवात इमनाती, तो गाइस ये जो चक्रवात है वो 22 से 23 फरवरी 2022 के मध्य कहाँ? मेडागास्कर के तटीय शहर कहाँ पे? मनाकारा के दक्षिण पूर्व में टकरा है। तो दक्षिण पूर्व मतलब ये वाली साइड हो गई, ठीक है। तो ये तूफान जो है मॉरिशस रीयूनियन जो कि फ्रांस का पार्ट है से होता हुआ मेडागास्कर के पूर्वी तट पे पहुंचा है। तो इसकी उपस्थिति 16 फरवरी के मध्य हिंद महासागर में उत्पन्न, मतलब आए, मतलब स्टार्ट कब हुआ था? 16 फरवरी। तो कहाँ पे गाइस? हिंद महासागर। इमनाती वर्ष 2022 में मेडागास्कर में लैंडफॉल करने वाला क्या है? चौथा उष्णकटिबंधीय तूफान है। इसके पूर्व तूफान कौन कौन से हैं वो भी देख लेते हैं। एक का नाम था एना, एक का नाम था बत्सीराई और एक का नाम था डुमोको। ये मेडागास्कर को प्रभावित कर चुके हैं। अब बात करेंगे टोंगा में ज्वालामुखी विस्फोट की। तो 15 जनवरी 2022 को टोंगा के दक्षिणी प्रशांत द्वीप में एक वृहद ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। तो ये विस्फोट समुद्र के अंदर स्थित हुंगा हपाई हुंगा टोंगा नामक ज्वालामुखी में हुआ है। तो वर्ष 1991 में फिलीपींस के माउंट पिनाटुबो विस्फोट के बाद ये क्या है, विश्व में सबसे बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट है। तो ये वाली लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। तो इस ज्वालामुखी विस्फोट से उत्पन्न राख का गुब्बार मध्य मंडल यानी कि मेसोस्फीयर तक पहुंच गया। तो टोंगा ज्वालामुखी रिंग ऑफ फायर में मौजूद है। तो गाइस रिंग ऑफ फायर कहाँ है ये जरूर देखिएगा, ज्योग्राफी में आप पढ़ेंगे। तो रिंग ऑफ फायर विश्व के कुल ज्वालामुखी विस्फोट का 75% और वैश्विक भूकंप का 90% से अधिक उत्तरदायी है। मतलब यहाँ पे इतना इतना ज्वालामुखी विस्फोट होता है, इतने भूकंप आते हैं, इतने प्रतिशत।
विश्व में जितने आते हैं उतने यहाँ पे सबसे ज़्यादा आ जाते हैं। अब लिखा है कि पेरू में पर्यावरणीय आपातकाल, तो 15 जनवरी 2022 को पेरू के समुद्री तट में 6000 बैरल कच्चे तेल के रिसाव के परिणाम से नाइन नब्बे दिनों के पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा कर दी गई। कहाँ पे? पेरू कहाँ पे है? साउथ अमेरिका में गई, ठीक है। तो साउथ अमेरिका के पश्चिमी तट पर, पश्चिमी साइड पे जब आप जाएंगे ना तो वहाँ मिलेगा। तो ये जो घटना है पेरू की राजधानी लीमा से करीब 30 किलोमीटर उत्तर में और उत्तर में ला पैमली पैम्पिला रिफाइनरी के बंदरगाह शहर कैलाओ के कैलाओ के वेंटानिला जिले में हुआ। अब लिखा है माउंट सेमेरू ज्वालामुखी विस्फोट, तो इंडोनेशिया के पूर्वी जावा प्रांत में स्थित माउंट सेमेरू ज्वालामुखी में 4 दिसंबर 2021 को विस्फोट हुआ। इस ज्वालामुखी को महामेरू द ग्रेट माउंटेन भी कहा जाता है और ये द्वीप जो है जावा के सबसे ऊंचा और क्या है, सक्रिय ज्वालामुखी है। फिर लिखा है हम टाइफून राय की बात करेंगे, तो इसमें है सोलह से 18 दिसंबर 2021 के बीच टाइफून राय फिलीपींस के तट से टकराया। इसे सुपर टाइफून के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इसे मतलब क्या बोला गया है, सुपर टाइफून। तो इसमें कहा है कि राय को फिलीपींस में सुपर टाइफून ओडेट, क्या ओडेट के रूप में जाना जाता है। क्षेत्रीय विशिष्ट मौसम विज्ञान केंद्र टोक्यो टाइफून का नाम रखने के लिए उत्तरदायी है। तो राय नाम माइक्रोनेशिया द्वारा सुझाया गया है। किसके द्वारा? माइक्रोनेशिया। फिर लिखा माउंट ऐसा ज्वालामुखी, तो 30 अक्टूबर 2021 को जापान के दक्षिणी द्वीप कहाँ पे, क्यूशू, क्यूशू पर स्थित माउंट एसो ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ। फिर हम बात करेंगे फुकुटोकू ओकानोवा ज्वालामुखी कहाँ है? जापान। तो इसमें लिखा है 13 अगस्त 2021 को फुकुटोकू ओकानोवा ज्वालामुखी जापान तट के से दूर प्रशांत महासागर में इसका मतलब विस्फोट हुआ है इसमें, ठीक है। अब आ जाते हैं, हाँ, तो ये जापान के मिनामी मिनामी इवोजीमा द्वीप के उत्तर पूर्व में स्थित है और ये एक पनडुब्बी ज्वालामुखी का उदाहरण है। किसका? पनडुब्बी ज्वालामुखी का उदाहरण है, क्योंकि ये समुद्र के नीचे ही होगा। अब इसमें लिखा है माउंट मेरापी, तो 9 अगस्त 2021 को इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर यह ज्वालामुखी प्र, प्रस्फुटित हुआ, यानी विस्फोट हुआ इसमें। माउंट मेरापी को इंडोनेशिया का सर्वाधिक सक्रिय यानी कि सबसे ज़्यादा एक्टिव ज्वालामुखी माना जाता है, मतलब इसमें विस्फोट होता रहता है, अक्सर होता रहता है। अब है अलास्का में ज्वालामुखी विस्फोट, तो अगस्त 2021 में इक्कीस में यहाँ स्थित तीन ज्वालामुखियों में विस्फोट की घटना दर्ज की गई। तो इसमें है पावलोफ, ग्रेट सिटिकन, एलेशियन द्वीप में स्थित जो है आपका है सेमी सोपोचनोय ज्वालामुखी शामिल है। अब बात करेंगे चक्रवात गुलाब की, तो सितंबर 2021 में भारत के पूर्वी तट चक्रवात गुलाब से प्रभावित हुआ, मतलब चक्रवात का नाम है गुलाब। तो इसमें मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश के कलिंगपट्टनम, उड़ीसा के गोपालपुर के बीच के भूभाग को प्रभावित किया और इसका नामकरण कहाँ से हुआ है? गुलाब, पाकिस्तान से। और इसमें लिखा है प्राकृतिक आपदा की भविष्यवाणी करने वाला ऐप। चलिए तो 30 अगस्त 2021 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने इस सूचना को साझा किया। तो ऐप का निर्माण आईआईटी रुड़की और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा किया गया। तो ऐप संवादित संभावित प्राकृतिक आपदाओं के प्रति पहले से ही चेतावनी जारी कर देगा। तो ये प्रत्येक क्षेत्र में होने वाली वर्षा की मात्रा के बारे में भी सूचित करेगा ताकि समय समय पूर्व जो है प्रबंधन संभव हो सकता है, सके। ओके, अब लिखा है तुर्की में सी सी स्नॉट का प्रकोप। तो जून 2021 में काला सागर, ब्लैक सागर को एजॉव सागर से जोड़ने वाला तुर्की का कौन सा सागर है? मरमरा सागर में सी स्नॉट का प्रकोप देखा गया। तो गाइस जैसे ये ब्लैक सी है, ये एजॉव सॉरी एजियन सागर है, ये आपका है ब्लैक सी, ठीक है, यहाँ पे है आपका एजियन सागर, ठीक है, इन दोनों को जोड़ने वाला कौन सा है आपका मरमरा सागर, राइट। तो यहाँ पे देखा गया। अब लिखा सी स्नॉट क्या है? सी स्नॉट या समुद्री लासा प्राकृतिक तौर पर बनने वाला क्या है? धूसर या हरे रंग का कीचड़ या पंख जैसा क्या है चिपचिपा पदार्थ है। तो वास्तव में ये समुद्री श्लेष्म की एक क्या है मोटी झाग युक्त परत है जो जल में उपस्थित शैवाल से निर्मित होती है। मतलब आप देखते हैं ना कि ऊपर, ओके ये तो खत्म हो गया। तो मतलब ये यहाँ पे देखा गया कि आप देखेंगे समुद्र के ऊपर जैसे काई काई सी जम गई पूरी, मतलब बहुत बड़ी मात्रा में। चलिए आगे बढ़ते, यहाँ पे लिखा है सूक्ष्म दृष्टि की बात करते हैं, कुछ क्वेश्चन है, उसके बाद ये हमारा अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य हो जाएगा खत्म। तो इसमें लिखा है भारत के किन दो शहरों ने विश्व के ट्री सिटी मतलब ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड 2021 का खिताब जीता। तो एक हो गया आपका हैदराबाद, दूसरा हो गया आपका मुंबई। फिर अमेरिका ने किस देश को अपने मुख्य गेट नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है? तो वो है आपका कतर। मैप में देखिए कतर कहाँ पे है। लोकतंत्र सूचकांक 2021 किसके द्वारा जारी किया गया? तो गाइस किसके द्वारा? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि EIU के द्वारा। और कब किया गया आप देख सकते हैं फरवरी 2022 में। चलिए तो इसमें लिखा है नवीनतम सूचकांक में किन सॉरी कितने देशों को शामिल किया गया है? तो गाइस कितने देशों को? वन सिक्सटी सेवन देशों को। सूचकांक 2021 में शीर्ष तीन देश क्रमशः कौन कौन से हैं? नॉर्वे है आपका, न्यूजीलैंड है सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे है फिनलैंड, ठीक है। अब लिखा सूचकांक 2021 की अगर हम बात करें तो नीचे से तीन देश कौन से हो गए? 167 में अफगान, अफगानिस्तान, 166 म्यांमार हमारे पड़ोस में है, और 165 पे है आपका उत्तर कोरिया। तो भारत में सूचकांक 2021 में 6.91 के समग्र स्कोर के साथ आ, कौन सा स्थान हासिल किया भारत ने? तो हमारा है फिफ्टी सिक्सवा स्थान। किस देश ने नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को संचालित करने की अनुमति दी है? तो वो है इजराइल ने।
सत्तर वर्षों तक शासन करने वाली पहली ब्रिटिश सम्राट या सम्राज्ञी बनी कौन थी? महारानी एलिजाबेथ। फिर इसमें लिखा है कि वर्ष 2022 के लिए अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष के रूप में किसने जो है पदभार ग्रहण किया? तो इनका नाम है मैकी सेल। तो भारत ने किसके साथ आभासी समुद्री सुरक्षा वार्ता आयोजित की? तो यूरोपीय संघ के साथ। किस देश में प्रथम योग महोत्सव का आयोजन किया गया? तो सऊदी अरब में। भारत ने किसके साथ मिलकर डिजिटल कार्य योजना 2022 को मंजूरी दी? तो आसियान। देन किस देश ने ग्रेट बैरियर रीफ, कहाँ पे गए ये आपका ऑस्ट्रेलिया के, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है, ठीक है। तो ग्रेट बैरियर रीफ की रक्षा के लिए वित्तीय पैकेज की घोषणा की तो ऑस्ट्रेलिया ने। तो प्रथम भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसके द्वारा की गई? तो भारत द्वारा। ओके, फिर इसमें लिखा है सऊदी अरब ने 30 वर्ष के विवाद के बाद किस देश के साथ संबंध बहाल किया? तो थाईलैंड के संग किया। फिर भारत और इजराइल ने अपने 30 वर्ष के राजनयिक संबंध को चिन्हित करने के लिए स्मारक और लोगो लॉन्च किया। तो लोगों में क्या है? लोगों में क्या अशोक चक्र और क्या है? डेविड का सितारा, स्टार ऑफ डेविड। फिर लिखा है कि किस देश के एक मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पे रखा गया? तो मॉरिशस। कहाँ पे है मॉरिशस ये देखिएगा। वर्ष 2022 की पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक की अध्यक्षता चीन द्वारा की गई। फिर लिखा है इंडोनेशिया ने अपनी राजधानी कहाँ से कहाँ स्थानांतरित करने के लिए विधेयक को मंजूरी प्रदान की? तो जकार्ता से कालीमंतन, ठीक है। राजधानी का नाम आ, क्या है आपका? नुसंतारा। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो लिखा है नेपाल के प्रांत टू का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसमें मधेश प्रदेश कर दिया गया। फिर लिखा है हाल ही में किस देश ने बाल विवाह पर प्रतिबंध लगाया? तो फिलीपींस, सॉरी फिलिपास नहीं है ये फिलीपींस है, ठीक है। और इसमें लिखा है बांग्लादेश के किस इमारत को वर्ष 2021 के लिए विश्व की सबसे परिवर्तनकारी इमारत घोषित किया गया? तो आपका है फ्रेंडशिप हॉस्पिटल को, ठीक है, फ्रेंडशिप हॉस्पिटल। तो किस देश ने हिंदू मंदिरों की देखभाल के लिए पहली संस्था की स्थापन स्थापना करी है? ओके, पाकिस्तान ने। किस देश ने अपने द्वीपों का नाम बदलने की घोषणा की है? तो ऑस्ट्रेलिया ने। वर्ष 2022 से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के आतंक रोधी समिति की अध्यक्षता कौन अध्यक्ष कौन है? तो भारत है, 10 वर्ष के अंतराल के बाद। फिर लिखा है किस देश ने वर्ष 2025 तक अपने सभी परमाणु ऊर्जा संयंत्रों को बंद करने की घोषणा की? तो वो है आपका बेल्जियम। बेल्जियम कहाँ है गाइस? फिर लिखा है किस देश ने वर्ष 2027 तक स्वयं को पूर्णतः धूम्रपान मुक्त देश बनाने की घोषणा की है? तो न्यूजीलैंड ने की है। शंघाई सहयोग संगठन की क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना की परिषद की अध्यक्षता किस देश ने ग्रहण की? तो भारत ने करी है। किस देश ने ताइवान के साथ अपने राजनयिक संबंधों को समाप्त कर दिया है? तो वह है निकारागुआ। ओके, किस यूरोपीय राष्ट्र ने भांग के निजी इस्तेमाल की मंजूरी दी है? तो माल्टा। फिर है किस देश ने तबलीगी जमात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो सऊदी अरब। कौन शत प्रतिशत पेपरलेस होने वाली विश्व की पहली सरकार है? तो दुबई। किस देश ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान अवार्ड, क्या है आपका order of drug sorry order of Druk Gyalpo प्रदान किया है? तो किसने किया है? भूटान ने किया है। फिर लिखा इस पुरस्कार को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो नगदग पेल गी खोरलो। फिर संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस संगठन को पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन आईएसए। फिर किस देश ने दर्द रहित मृत्यु हेतु इच्छा मृत्यु उपकरण को मंजूरी दी है? तो वो है स्विट्जरलैंड। कहाँ पे है? यूरोप में। फिर किस देश ने बाल विवाह को पूर्ण रूप से समाप्त करने की घोषणा की है? तो दक्षिणी सूडान। कहाँ पे है? अफ्रीका में मिलेगा आपको। फिर वह देश जिसके साथ भारत ने कोविड टीकाकरण प्रमाण पत्र की पारम सॉरी पारस्परिक मान्यता पर समझौता किया है तो वो है नेपाल। वह देश जिसके साथ भारतीय समुद्री क्षेत्र और इंडो पैसिफिक में सहयोग के लिए पहली समुद्री वार्ता आयोजित की है तो वो है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम। वह दो देश जिसके बीच 1224 किलोमीटर लंबी गैस पाइपलाइन का निर्माण किया गया है तो वो है जर्मनी एंड रशिया। कितने किलोमीटर गाइस? 1224 किलोमीटर। तो गाइस अब जो नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे वो है आपका आर्थिक परिदृश्य।